नमस्कार फ्रैंस प्लैनेट हब में आपका फिर से स्वागत है और इस बार सब्जेक रहेगा कुम रासी वाले भाई बेनों के लिए अक्टोबर दोजार अठा का कैसा हिसाब किताब रहेगा पूरा महीना उनका कैसा जाएगा उसके उपर चर्चा विचार करेंगे आगे मैं बता हुआ है बहुत से वीडियो के अंदर यह बैट्स देट्स है इसको आपको फॉलो करके चलना है और यह आपका लख्की नंबर जो मैंने यहां लिखा हुआ है 960 और लख्की डेट्स लिखी हुए है 15 तारीक है वह आपको फॉलो करके उसको चलना चाहिए उसमें आपक काफी हद तक आपके काम बनते नजर आएंगे अगर कोई इंपोटेंस काम करना है कोई नया काम चालू करना है तो यह डेट्स को आप फॉलो कीजिए इसमें आपका बहुत हद तक अच्छा रिजल्ट आपको मिलेगा कुम रासी ऐसे देखने जाएंगे तो सबसे धनी रास बोली जाएगी हमारे हिसाब से जबी भी गुरू केंद्र में ब्रह्मन करता है और वो भी दसम स्थान में गुरू का आगमन होता है तो उसे धनी रासी का एक किताब दिया जाता है तो इनकी जो रासी है रासी चक्र से अभी गुरू इनका ग्यारा दस से इधर टेंथ हाउ इसमें आने वाला है वो इनके लिए काफी हद तक बहुत ही अच्छा सुन्दर फल देगा इन्होंने सोचा नहीं होगा इतना अच्छा हिसाब किताब इनका भी बन सकता है क्योंकि अभी गुरु का यहां जो ब्रह्मन है बहुत ही अतिशुब होने वाला है शुक्र माराज य बहुत ही सुन्दर अभी यह फल देने वाली है कुम रासी के लिए यह गोचर के जोग्रा है बहुत ही अच्छे साबित होने वाले है मंगल भी इनका मार्गी हो गया शनी खुद लगने इनका लाप स्थान में चल रहा है यह एक सबसे बड़ा प्लस पॉइंट है और वो भ भी देखने की जरूरत नहीं है वो खाली अपने काम के पीछे पर जाए उन्होंने जो भी सोचा है उन्होंने जो भी प्लानिंग किया है अभी वो सब प्लानिंग उनके सक्सेस होने के पूरे आसार दिख रहे है क्योंकि अभी प्लैनेट्स आपके बहुत ही अच्छे चल सब्सक्राइब कि शबी घ्र आपकी फेवर में चल रहे हैं गुरु माहराज का दसमस्थान में आना शुक्रा का खुद भाग्यास्थान में मौझूद होना लगनेज का लाप स्थान में जाकर बैठना ये एक लग की मैना है आपके सभी काम होने के आसार यहां दिख रहे हैं इसने कुम राशी अपने काम के पिछे लग जाए और तन मंधन से ये काम करके अपने पैसे काफी हद तक आप बना सकते हो ऐसे और के वीडियो लेके आऊंगा तब तक के लिए नमस्कार